दोस्तों Crictalk hindi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आईपीएल 2024 से पहले kkr टीम को लग चुका है बहुत बड़ा झटका। सलामी बल्लेबाज jason roy ने अपना नाम विथड्रॉल कर चुका है आईपीएल 2024 शुरू होने से ठीक कुछ ही दिन पहले। जी हाँ दोस्तों, आईपीएल 2023 में jason roy KKR fans का दिल जीत लिए थे। kkr फ्रेंचाइजी की और भी बाकी टीमों से खेलता है। इस साल kkr ने उनको रिटेन भी की थी, लेकिन पर्सनल रीजन के चलते jason roy अंतिम वक्त पे आईपीएल 2024 नहीं खेलने का डिसीजन लिया है। कुछ ही दिन पहले Gus Atkinson T20 world cup के चलते आईपीएल से नाम वापस ले लिए थे। चमीरा को खरीदा गया था और अब jason roy के बदले एक और विस्फोटक बल्लेबाज को खरीद के टीम में शामिल किया है। जी हाँ दोस्तों, इंग्लैंड टीम के विकेटकीपर बल्लेबाज Phil Salt को kkr ने jason roy रिप्लेसमेंट के तौर पे खरीदा है। और अब लोगों को बता दूं, मानो या ना मानो बहुत ही बड़ा एक रिप्लेसमेंट परचेस कहा जा सकता है। तो मुझे ऐसा क्यों लगा आगे बताता हूं उस वीडियो में। दरअसल दोस्तों, jason roy को kkr ने खरीदा था 2 करोड़ 80 लाख रुपए में। आईपीएल 2023 में jason roy ने काफी बढ़िया परफॉर्म किए थे। 8 मैचों में 285 रन बनाए थे। रिसेंट फॉर्म भी उनका काफी अच्छा चल रहा था और kkr फैंस उनके लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। लेकिन दोस्तों, पर्सनल कारण बताते हुए jason roy अब आईपीएल से नाम वापस ले चुके हैं और ऐसा वो पहले भी कर चुके हैं। 2020 में दिल्ली ने उनको खरीदा था, तब भी नहीं खेले थे। 2022 में गुजरात टीम ने उनको खरीदा, तब भी नहीं खेले थे। तो jason roy की जगह kkr ने Phil Salt को खरीद चुका है 1 करोड़ 50 लाख रुपए में, जो सिर्फ एक बल्लेबाज नहीं बल्कि एक विकेट कीपर भी है। Phil Salt के बारे में बात करें तो उनका रिसेंट फॉर्म रॉय से भी बेहतर चल रहा है। लास्ट 5 इंटरनेशनल मैचेस के बारे में बात करें तो 40, 25, 109, 119 और 38 उनका स्कोर है। 5 इनिंग्स में 331 रन बनाए हैं। स्ट्राइक रेट उनका 186 के आसपास है। इससे पहले Phil Salt IPL 2023 Delhi team से खेल चुके हैं। अब आईपीएल 2024 में kkr टीम का हिस्सा बन चुके हैं। तो अब बात करें kkr टीम को फायदा हुआ या नुकसान, तो jason roy के जाने से kkr को फायदा ही हुआ है, क्योंकि एक तो पर्स मनी बचा, ऊपर से एक एक्स्ट्रा विदेशी विकेट कीपर ऑप्शन भी मिल गया। इससे पहले विकेट कीपर के लिए Gurbaz को खिलाना पड़ता था, लेकिन अब जबकि सॉल्ट भी एक विकेट कीपर है तो वेंकटेश के साथ उनको भी खिला पाएगी। वैसे तो jason roy को शुरू से प्लेइंग 11 में मौका नहीं मिल पाता, क्योंकि तब सिर्फ विकेट कीपर के लिए ही शिखर भरत को खिलाना पड़ता, जो कि बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है। तो दोस्तों आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइए Phil Salt का परचेस आपको कैसा लगा और प्लेइंग 11 में Gurbaz या Phil Salt किसको खिलाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है। kkr रिलेटेड एक भी वीडियो मिस नहीं करना चाहता है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।